नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुकेश और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल BIG Jankari। आज की इस video में मैं आपको पोस्ट ऑफिस के mobile banking के बारे में पूरी डिटेल्स में बताऊंगा। दोस्तों, बहुत सारे व्यूवर्स का कमेंट आ रहा था कि सर कैसे हम पोस्ट ऑफिस में mobile banking को ACTIVATE कर सकते हैं, उसका क्या प्रोसीजर है। इस video को दो पार्ट में बनाया जाएगा। पहला पार्ट में आपको पूरा फुल प्रोसीड्योर पता चलेगा कि कैसे आपको mobile banking को ACTIVATE करना है, और 2nd Part में आपको ये डिस्कस करूंगा कि mobile banking बहुत लोगों ने ACTIVATE कर लिया है पर उनका लॉगिन करने के समय एरर आ रहा है। क्या एरर आ रहा है? इनवैलिड क्रेडेंशियल आ रहा है, या फिर कुछ error M I B U C करके एरर आ रहा है, या कभी-कभी दिखा रहा है कि आप अभी लॉगिन नहीं कर सकते, प्लीज़ ट्राई अगेन लेटर। तो ये video को दो पार्ट में बनाया जाएगा, इसको आप पूरा एंड तक देखिएगा। इस video का अगर आप पूरा last तक देखते हो तो आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं post office mobile banking को कैसे ACTIVATE किया जाता है। ACTIVATE mobile banking को ACTIVATE करने के लिए आपको अपने होम ब्रांच पोस्ट ऑफिस में पहले एक फॉर्म फिलअप करके देना होगा। उस फॉर्म फिलअप को कैसे फिल किया जाता है उसके ऊपर मैंने एक अलग video बनाई हुई है, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां जाके चेक कर सकते हैं। सेकंड, वो फॉर्म फिलअप करने के बाद आपको काउंटर में देना होगा अपनी एक आईडी प्रूफ के साथ। वो तो काउंटर में क्या करेंगे, उसके साथ आप केवाईसी पैन कार्ड जरूर दीजिएगा, क्योंकि mobile banking या इंटरनेट बैंकिंग ACTIVATE करने के लिए आपका आधार नंबर अपडेट होना चाहिए, उसमें पैन नंबर अपडेट होना चाहिए, mobile number, unique mobile number होना चाहिए, साथ ही ईमेल आईडी कंपलसरी रजिस्टर होना चाहिए। तो आपने अगर जो पोस्ट ऑफिस में सेविंग्स अकाउंट पहले से खुला हुआ है उसमें अगर ये सब अपडेटेड नहीं है तो पहले वो अपडेटेड करेंगे, उसके बाद जाके ACTIVATE होगा। ध्यान में और एक ये रखिएगा कि आप अगर पोस्ट ऑफिस की mobile banking को ACTIVATE करना जा रहे हैं तो आपको इंटरनेट बैंकिंग ACTIVATE करना कंपलसरी है। तो अब आप जब ये फॉर्म को पोस्ट ऑफिस में सबमिट कर देंगे तो 24 घंटे के अंदर आपका इंटरनेट बैंकिंग और mobile banking ACTIVATE हो जाएगा। ACTIVATE होने के आपको कैसे पता चलेगा, तो आपके एक रजिस्टर्ड मोबाइल पे एक मैसेज आएगा, वो मैसेज आने के बाद आपको पता चल जाएगा कि आपका ACTIVATE हो गया है। फिर आप जाके गूगल प्ले स्टोर से, अ, India Post Mobile Banking की ऐप को डाउनलोड करके वहां से उसे ACTIVATE कर सकते हैं। तो इस video में मैं आपको पूरा फुल प्रोसीजर बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप कि कैसे आप mobile banking को ACTIVATE कर सकते हैं। तो इस video को last तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप regular मेरे वीडियोस को देखते हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे जो लाल कलर का बटन है उससे सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जो भी पोस्ट ऑफिस से रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं पोस्ट करता हूं उसके regular नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं।
आपका सक्सेसफुल मैसेज आने के बाद India Post Mobile Banking की ऐप को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। इंस्टॉल का बटन पे क्लिक करके आप इसे डाउनलोड कर लेंगे। उसका जो लेटेस्ट वर्जन होगा इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से भी डायरेक्ट आप इस India post mobile banking app को डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको क्या करना है, डाउनलोड करने के बाद जब आप ओपन करेंगे तो इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने में आएगा। यहाँ आप देख सकते हैं लॉगिन का है, इसमें यूजर नेम और एम पिन, तो यह लॉगिन करने के लिए आता है। पर जब आपको एक्टिवेशन करना है तो सबसे पहले आपको ACTIVATE mobile banking, यहाँ जो नीचे आपको दिख रहा है ACTIVATE mobile banking को क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके पास एक नया पेज सामने ओपन हो जाएगा, इस प्रकार का रहेगा। यहाँ एक्टिवेशन आप देख सकते हैं, एक्टिवेशन लिखा गया है। तो सबसे पहले आपको यहाँ यूजर नेम डालना है। यूजर नेम में आपको क्या डालना है, enter your C I F I D. आपको अपना सेविंग्स अकाउंट का जो फर्स्ट पेज में सी I F I D है उसे आपको इस जगह में डालना है। सेकंड आपको डेट ऑफ बर्थ डालना है। यहाँ जी डी ओ बी जो है डेट ऑफ बर्थ इसी फॉर्मेट में आपको डालना है। तो डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ पे डाल सकते हैं। दोस्तों पोस्ट ऑफिस की सेविंग्स पासबुक में जो डेट ऑफ बर्थ होगी वही डेट ऑफ बर्थ आपको डालना है। मैंने जैसे कि बताया एरर भी हो सकता है पोस्ट ऑफिस स्टाफ के द्वारा, तो कभी भूल एंट्री अगर हो गई होगी तो वही डेट ऑफ बर्थ डाल के आप लॉगिन कर सकते हैं। थर्ड आपको मोबाइल नंबर जो है रजिस्टर मोबाइल नंबर आपको यहाँ डालना है, मोबाइल नंबर की जगह में जो आपने रजिस्टर करवाया होगा। साथ ही फोर्थ नंबर में सी I F I D, यहाँ जो सी I F I D है your C I F I D, इस सी I F I D को यहाँ पे आपको डालना है जो कि आपको पोस्ट ऑफिस सेविंग्स अकाउंट की फर्स्ट पेज में मिल जाएगी। उसके बाद आपको ये ACTIVATE बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस ACTIVATE बटन को क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। S M S O T P, आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे 4 डिजिट ओ टी पी एक आया होगा, उस 4 डिजिट ओ टी पी को आपको यहाँ पे डालना है। जैसे ही डालेंगे आप देखिए इस प्रकार का ओ टी पी का मैसेज आएगा D O P C B C से। यह है dear customer your mobile banking activation O T P is 5356। तो आपका जो भी ओ टी पी आएगा 4 डिजिट का, आपको यहाँ पे इसे डाल देना है। डालने के बाद आपको यहाँ पे जो आप देख रहे हैं ACTIVATE का बटन, इस ACTIVATE बटन को आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा एक्टिवेशन का। Enter the M PIN. M PIN क्या होता है? एम पिन होता है आपका मोबाइल पिन, यानी कि आप जब इस मोबाइल पे एक्टिव लॉगिन करेंगे तो आपको 4 डिजिट का ये एम पिन डालना होगा और आप लॉगिन कर पाएंगे। तो यहाँ एंटर न्यू एम पिन, आपको 4 डिजिट का कोई भी एम पिन डालना है और confirm new pin M PIN, यानी कि दो बार आपको डालना है। डालने के बाद आपको सिंपली, अ, सबमिट बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो आप रेडी हो जाएंगे लॉगिन करने के लिए। तो आप यहाँ जैसे मैंने बताया था फर्स्ट है कि यहाँ लॉगिन का जो पेज है यूज़र नेम और एम पिन आपको यहाँ डालना है, क्योंकि जब पहले हमारा ACTIVATE नहीं था तो पहले हमने मोबाइल ACTIVATE mobile banking पे क्लिक किया था, पर अब हमको यूज़र नेम और एम पिन, हमारा यूज़र नेम जो है वो सी I F I D है, तो यहाँ आप देख सकते हैं यूज़र नेम और सी I F I D को आपको यूज़र नेम में डालना है। सेकंड एम पिन में आपने जो अभी 4 डिजिट का कोड बनाया था, अ, मोबाइल पे ही, उस एम पिन को इसमें डालना है। डालने के बाद आपको सिंपली गो का जो बटन है उस पर क्लिक करना है। दोस्तों बहुत सारे लोग यह मिस्टेक कर देते हैं, वो डायरेक्ट mobile banking पे आ जाते हैं और यूज़र नेम पूछते हैं कि क्या है हमारा यूज़र नेम। सपोज हम बता भी देते हैं कि सी I F I D है तो यूज़र नेम डालते हैं, पर उनका होता नहीं है क्योंकि वो गो पे क्लिक करते हैं। आपको यहाँ नीचे ACTIVATE mobile banking पे सबसे पहले जब आप रजिस्टर करेंगे तो इस पर क्लिक करना है।
अब हम यहाँ जैसे कि लॉगिन कर रजिस्टर कर चुके हैं तो हम लॉगिन करने के लिए यूज़र नेम और मोबाइल पिन डाल के गो पे ACTIVATE किए हैं। क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। यहाँ आप देख सकते हैं डैशबोर्ड ओपन हो गया है। इस डैशबोर्ड में आपको क्या क्या फीचर्स मिलेगा, अकाउंट्स का डिटेल्स आप देख सकते हैं, ट्रांसफ़र का डिटेल्स देख सकते हैं, पेमेंट्स का क्या है, चेक्स के बारे में जान सकते हैं और रिक्वेस्ट। तो दोस्तों इस video के बाद मैं एक जो और video बनाऊंगा जिसमें कि mobile banking के एरर के बारे में बताऊंगा। Mobile banking login error है, उसका एक 2nd Part video आएगा, उस video को आप ज़रूर देखिएगा, क्योंकि लॉगिन करने के बाद भी जब आप नेक्स्ट लॉगिन करते हैं, ACTIVATE हो जाने के बाद आप जब नेक्स्ट लॉगिन करते हैं तो बहुत सारे लोगों का एरर आता है। वो क्या एरर है, उसका क्या सॉल्यूशन है, उसके ऊपर एक video लाने वाला हूं, तो इस video को आप जरूर से देखिएगा। साथ ही थर्ड video का पार्ट ये आएगा। इस video में आपको इस mobile banking के अंदर क्या-क्या फीचर्स है, जैसे कि accounts, transfer, payments, cheques, request, mobile banking, तो इसके जो फीचर्स है उसके बारे में भी एक थर्ड video लेके आऊँगा और उसे कैसे यूज़ किया जाता है उसके ऊपर भी एक डिटेल video रहेगी। तो इन दोनों video को आप जरूर से देखिएगा। आप कब देख सकेंगे, अगर इस चैनल को आपने सब्सक्राइब किया होगा तभी उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलेगी। दोस्तों इस मोबाइल एप्लीकेशन की लिंक जो है गूगल प्ले स्टोर की मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से क्लिक करके आसानी से इसे डाउनलोड कर सकते हैं।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि post office mobile banking के बारे में आपको सारी जानकारी दे पाऊंगा। इस video में आपको समझ में आया होगा कि कैसे आप mobile banking को ACTIVATE कर सकते हैं, उसका क्या प्रोसीड्यूर है। अब नेक्स्ट पार्ट में मैं आपको लेके आऊँगा कि अगर आपने ACTIVATE कर लिया है पर लॉगिन करते समय आपका इनवैलिड क्रेडेंशियल आ रहा है, प्लीज़ ट्राई अगेन लेटर, या और कोई भी एरर आ रहा है जिससे कि आप लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं India Post Mobile Banking में, तो उसके ऊपर मैंने इसका सॉल्यूशन लेके आया है। दोस्तों पोस्ट ऑफिस कस्टमर केयर में मैंने मेल किया था, इसका स्क्रीनशॉट भेज के कि मेरा इनवैलिड क्रेडेंशियल आ रहा है तो इसका क्या सॉल्यूशन है, तो उनके तरफ से एक मेल भी आया था जिसमें सॉल्यूशन दिया गया था। तो सेकंड video में जो 2nd Part आने वाला है उसमें मैं सारा डिटेल्स आपको प्रोसीड्यूर बताऊंगा, तो उस video को जरूर से देखिएगा। दोस्तों इस चैनल पे ही अपलोड होगी। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे जो लाल कलर का बटन है उसको क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जब भी मैं उस तरह उसकी video पोस्ट करूंगा तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल सकेगी और आप देख सकेंगे। दोस्तों video अच्छी लगी तो video को लाइक जरूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिएगा ताकि वह भी मो-, post office mobile banking का activation का पूरा प्रोसीड्यूर जान सकेंगे। और इस video में मैं आपको बता देना चाहता हूं कि थर्ड video भी मैं एक पार्ट लाने वाला हूं जिसमें कि post office mobile banking जो हमने ACTIVATE करके दिखाया है उसके अंदर जो जो फीचर्स है उस फीचर्स के बारे में हम डिस्कस करेंगे, उसे कैसे यूटिलाइज किया जा सकता है, उसमें हम क्या-क्या ट्रांजेक्शन कर सकते हैं, तो उस video को भी आप जरूर से देखिएगा। तो दोस्तों चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you.